पूरानी शोटली है इसके मैंने बटन्स निकाल दी है और यहाँ पे मैंने इसके उपर की तरफ सिलाई लगा लिए तो यहाँ से हमारा इस तरीके से यह क्लोज हो गया अब इसमें से हमें एक रेक्टेंगल पीस कट करेंगे वान और टू टू रेक्टेंगल पीसिस मैंने कट कर लिए इसके में बता देती है 15.5 इंच और ऐसे लिए है मैंने 19 इंच अब आपको करना क्या है यहाँ से नीचे वाली तरफ से पहले हम इससे सिलाई लगा लेते है यहाँ तक नीचे की तरफ इस पे सिलाई यह मैंने इस पे सिलाई लगा ले तो इस तरीके से देखिए एक रेक्टेंगल पीस आगे मेरे पास अब हमें क्या करना है सेम साइस की एक पीस लाइनिंग कट करने है लाइनिंग कट करने के लिए इस तरीके से मेरे पास पुरानी ओल्ड कुड़ती है उसमें से मैं कट कर रही है, कोई भी पुराना कपड़ा हो आप उसमें से लाइनिंग बना सकते हैं, पुरानी कुर्ती में से सेम साइस की मैंने लाइनिंग कट कर लिए, यहां जोड लगा है, बीच में इस तरीके से प्लास्टिक वाला राइस बैग यूज़ कर रही हूँ, आपके एन्वस भी यूज़ कर सकते हैं, फॉर्म शीट कुछ भी आपके पास, और उसके उपर रखा है मैंने यह जो शर्ट में से कट किया था, इस तरीके से, अब इसके चारो तरफ सिलाई लगा लीज़िए, यह मैंने चारो तरफ इसके सिलाई लगा ली तो इस तरीके स एक सिंगल पीस मेरे पास रेडी हो गया, अब हमें क्या करना है, इसके हम यहाँ पे इस तरफ पॉकेट लगाएंगे, तो पॉकेट लगाने के लिए इस तरीके से मैंने ट्रांस्परेंट वाला प्लास्टिक लिए, आपके पास कोई पुराना साडी कवर पढ़ा हो, कोई लैगिंग कवर पढ़ा हो, उसमें से आप यूज कर सकते हैं, इसके विर्थ हमें लेनी है, इसके बराबर और ये मैंने लिए है 4 इंच, अब हमें करना क्या है, इसे हमें 1, 2, 3 और 4, चारो तरफ से पहले पट्टी लगा के फिनिश करना है, तो हमें करना क्या है, इस तरीक से पाइपिंग को रखते हुए, इस पे पूरे पे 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 पाइपिंग से फिनिश कर दिया, अब हमें क्या करना है, इसके साथ इस कि 味 Municipal Patti को इस तरीके से उपर की तरफ यहां पे उपर की तरफ इसलाही लगाली क्पिस इसके साथ एक पीस इसके साथ अब हमें क्या करना है यह मेन वाला फैब्रिक लेना है यहाँ से स्टिचिंग के लिए थोड़ा तरीके से हाफ इंच का छोड़ते हुए यह रखना है और फिर इसके उपर यह वला पीस रखना है इस तरीके से दोनों पीस रखते हुए यहां से लेके यहां से लेके यहां तक सिलाई लगा लिजिए एक सिलाई यहां पे इसके उपर जिप के यह मैंने इस पर सिलाई लगा जikes यूँ्षे की तरफ एक यहा उपर की तरफ और एक इसके चार की तरफ इनक तरफ सिलाई से देखे इस तरीके से नहीं यहाँ परोडकर गार् देखे सिनगेुă लगा भाइजन झायक के विध्य कोषिण विभी हों यहाँ लाआ पन गई हैं यहाँ बना लिए अब हमें क्या करना है अब पहले इसके लिए साइट बनाते हैं तो इसे दो मिनेट हम साइट पे रखते हैं और यह जो इस तरीके से बचावा कपड़ा है इसमें के सहे हम दो स्कुरेड़ पीसिस निकालेंगे साइट्स बनाने के लिए इसे मैंने दो रेक्टेंगल पीस रेडी कर लिए यह मैंने लिए 10 बाइ 10 इंच उपर शर्ट का कपड़ा नीचे लाइनिंग बीच में राइस बैग और उस पे सिलाई लगाई विए अब हमें क्या करना है इसे किसी भी एक को रखते हुए किसी भी तरफ रख लीजिए यहां से लिखे यहां तक सिलाई लगा लीजिए सेम इस तरीके से यहां पे सिलाई लगा लिए अब इसे दूसरी तरफ को पलट दीजिए इस तरीके से पलटते हुए तो हमारी पाइपिंग से फिनिश हो जागा इसे और इसे इस तरह से दोनों टरफ से ही किटमेश किया सूरी अब नें इस और सकर हैंगा और झूबफ जाएगा करेंखू राप complete third यहाँ पे और फिर मैं इसे एक बार और घुमा लूँगी इस तरीके से यहाँ तक तो यहाँ पे मैंने निशान लगा लिया तो यह इतना मेरा एक्स्ट्रा आ रहा है तो इस टाइम में इसे कट कर लूँगी तो यहां से हमारा जितना भी एक्स्ट्रा आ रहा है इसे हम कट कर लेंगे तो यह मेरा अप्रॉक्सिमेट 1.5 इंच एक्स्ट्रा आ रहा है तो मैं इसे कट करके अलग कर लेती हूँ इधर भी एक पाइपिंग की पट्टी लगा लें यह देखे यह मैंने इस तरीके से पट्टी से फिनिश कर दिया बस अब हमें इसकी साइड उस तरफ एक इस तरफ तो यहां से हमें शुरू करना है किसी भी तरफ से आप लगाना शुरू कर लीजिए यहां से सिलाई लगाते वे फिर इसे घुमाते वे यहां तक और फिर इस तरीके से इस पे सिलाई लगा लेंगे तो एक पिस इस तरफ लगा लेंगे एक इस तरफ लगा लेंगे पूरी मैंने इसलायी लगा लिए यहां से शुरू करके पूरा तक, अब ऐसी हम दुसरी तरफ भी लगा लेंगे, सेम ऐसे किसी भी तरफ से, यहां से शुरू करते बेह। लगाएंगे यहां से लेके यहां तक एक इस तरफ और एक इस तरफ अब इसे सीधा कर लिया तो स्टिपनेस भी देखिए काफी अच्छी बनी है इसमें हमनी राइस बैक का यूज किया इस तरीके से यहां पर हमारे धागे वगएरा रखने के लिए तो मैं रखके आपको एक बर मशीन में डाल के लिखा देती है यहां पर इस तरीके से मैंने थ्रेड्स डाल दिये तो आप थ्रेड्स या कोई और बी चोटा मोटा समान डालना चाहिए इस तरीके से डाल सकते हैं तो मने टू पॉकेट्स बनाई थी दोनों पॉकेट में हमने देखें यहां से इस तरीके से यहां से मारी साइट सागी इसके फाइनल मेजर में बता देती हो फाइनल कितना बना है यहां से लिके यहां तक इसकी विर्थ मेरे पास आई है 18.5 और यहां से लिके यहां तक यह है 9.5 और इसकी हाइट भी मेरे पास आई है प्रॉक्समेट 9 तो यह मैंने थोड़ा बड़े साइस काई बना है अगर आपकी मशीन थोड़ी बड़े साइस की है चोटे साइस की है तो उसमें इसली फिट हो जाएगा क्योंकि साइट से इस तरीके से आ जाता है यह तो आप अपनी मशीन के अकॉर्डिंग लिए से बना सकते हैं तो बहुत यह लिए साइब हो।